तीन महीने पहले हुआ था शो का अगाज वक्त आग यह यह जानने का कि किसके सर पर सजेगा बिग बॉस का ताज हलो फ्रेंट्स मैं हूँ यासमीन सल्मान खान का कॉंट्रोवर्शल शो बिग बॉस अपने अंतिपडाओ से बस कुछी दिन दूर है और बिग बॉस की घर में तीन महीने का सफर इतना आसान नहीं होता है जितना की हमें दिखता है ऐसे में फिनाले से बस कुछी दिन पहले किसी कंटेस्टेंट का घर से बेघर हो जाना वाकई काफी मुश्किल भरी सिच्वेशन होती है जहां बीत एपिसोड में आपने देखा होगा कि सोमी खान घर से बेघर हो गई है वही अब घर से निकलते ही उन्होंने रोमिल के साथ अपने रिष्टे को लेकर एक बड़ा खुलासा किया है जहां खबरों की माने तो एक इंटर्वियो के दौरान उन्होंने बताया कि चाहे बिग बॉस के घर की बात हो या फिर बिग बॉस बारा से बाहर की मैंने हमेशा अपने दोस्तों को सपोर्ट किया है हापी कलब के तूटने के बाद मुझे ऐसा लगा कि रो मिल बिलकुल अकेले हो गए है जिस कारण मैंने उनका साथ दिया इसके साथ साथ उन्होंने भी मेरे लिए घर के अंदर कई त्याग किये थे जिस कारण मेरा और उनका एक स्पेशल बॉंड बन गया था हम दोनों की दोस्ती एकदम पे और है और हमें किसी को इसका सबूत देने की जरूरत नहीं है ऐसा जरूरी नहीं है कि हारेक रिष्टा रोमांटिक ही हो तो देखा आपने ना सरफ घर के अंदर बलकि घर के बाहर होकर भी सोमी ने अपने स्टेट्मेंट चेंज नहीं होने दिये हालकि इस बात में कितनी सच्चाई है ये तो वही जानती होंगी फिलाल आप हमें कमेंट में ये बताएं कि आपके हिसाब से सोमी का घर से बेघर हो जाना ठीक था या नहीं